नमस्कार दोस्तों भागवन आपसे भी कबला करूर आपके सारी इक्षाय मुनकबने पुरी हो दोस्तों आज मैं आपसे भी कोई इस हाथ से रिलेटेड महत्म जायन करें दूँगा जिसमें सब्सक्राइब यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है वो गवर्मेंट जॉब बिजनस म इन सबसे रिलेटेड ज्यादा है तो पहले इसके बारे में कुछ महत्म जानकर यहाँ पर आपको देने वाला रहूंगा देन पूरे पाम का एनलाइस करते हुए लिफ पाम से भी कुछ में इंडिकेशन पर आप्त किया जाएगा तो सबसे पहले यहाँ पर आता है मेंटेल मेंटेलिटी को पॉजिटिव मेंटेलिटी को और बहुत शार्प माइंड सेट को भी इंडिकेट करता है तो उस करण से कोई भी चीज आप जल्दी सीख सकते हैं समझ सकते हैं गवर्मेंट एक्जाम के लिए या हाई पोस्ट हाई अथोरिटी के लिए कॉम्प्रेटिव ए करना बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होता है तो इसलिए यहां पर आपके जो माइंड सेट पूरा का पूरा कॉम्पेटिटिव एक्जाम क्रेक करने की योगों को ही इंडिकेट करता है तो माइंड लाइन में कोई भी आपके कमी नहीं है मेमोरी शार्प रहने वाला है तो पुराने से पुराने बातों को याद रखने में आप शक्षम रहेंगे clever mentality के रहेंगे intelligence कुल मिला के रखेंगे overall आपकी अच्छी रहने वाली है यहां से जो एक रेखा उपर के और गई है तो इस करन्ण से आपका दिमाग व्यापार में भी बहुत अच्छे चलेगा औ क्योंकि यहां से जो रेखा यह निकल रही है 28 से ही स्टार्ट हो गई है लेकिन यहां तक पहुंचते बहुत इसको 34 का टाइम लग रहा है तो उस टाइम तक आपको जो है growth इसमें अच्छा मिल जाने वाला रहेगा और यहां पर भी फिर देखे mind lane कितनी smoothly आगे चल रहे है तो बहुत simple mentality और simple इंसान रहेंगे आप ज्यादा आपकी दिमाग में जोल और यह जो इर्शा वगरा यह जो चीजें आजकल समाज में हमको देखने को मिलती है वो सारी चीजें नहीं रहेगा एकदम simple इंसान रहेंगे और अपना व्यक्तित भी सामना लिकले एकदम simple रखे तो overall यह growing mentality को indicate करता है तो mind lane में कोई कमी नहीं है आते हैं direct saturn पर तो saturn mount दबा हुआ भी है और यहां तिल भी है अगर यह तिल है तो बिल्कुल सही नहीं है क्योंकि यह government यानि शाशन के तरफ से बाधा देता ही है सदी साथ पीता से भी relation में अनबन मद्वे दूरी या किसी ने किसी वे में उस प्रकार का लाभ पीता से मिल भी नहीं पाता है और यहां बात करें सूरी रेखा के तो सूरी रेखा सिंपल छोटी सी है लेकिन बहुत अच्छी है कोई भी दूशीत यहां पर करने वली कोई और शाखा यहां पर नहीं है तो इस करण से आपको के कर्मों को इंडिकेट करता है पूर्वपुन्य रेखा इसे कहते हैं जो कई न कई लाइफ में श्ट्रगल जरूर कराती है लेकिन हाई लेवल का बहुत उचे लेवल का सक्सेज भी दिलाती हैं तो कभी भी अपना होप जो है कभी भी ना हारें क्योंकि चांसेस तो कुल मिल मान होता है या खुद के बारे में जानना पहचाना आइडेंटिफिकेशन वो थोड़ा कम भी देखने को मिलता है आप एकदम ग्राउंड लिवल के इंसान रहने वाले हैं ज्यादा इगो अगर यह कोई भी चीज़ आपके अंदर रहेगा नहीं तो व्यक्तिकत मामले में यह बहुत शुब इसको हम मान सकते हैं लेकिन अगर इसको माना जाए एक प्रकार से responsibilities के accordingly या उच्पद प्राप्ति के योगों के विशे में तो यहाँ यह योग कम देखने को मिल रहा है मेरे किसी भी बात से आगात होने की जरुवत नहीं है नहीं negative होने क्या हो शकता है पाम में जो अभी indicate हो रहा है वो permanent lifetime नहीं रहता है लेकिन यह इससे यह जरूर predict हो जाता है कि आप सही जा रहे हैं या फिलाल में क्या ऐसी conditions है जो आपको future में रोक रही है या फिर क्या ऐसी चीजें आप कर सकते जो future में आपको benefits दे देने वाली रहेगी अब जैसे यहाँ पर आपकी heartline के बात करें तो यह heartline एकदम state guru से connected है जो honest, loyal nature को indicate करता है यानि बहुत साफ दिल के रहेंगे आप किसी को धोका चाहा करें कि भी नहीं दे पाएंगे तो यह heartline विक्तिकत मामले में कितना अच्छा है लेकिन यह heartline यह भी indicate कर रहा है कि कोई भी काम के प्रतियापकी एकागरता अच्छी रहने वाली है workaholic nature रहेगा लेकिन जब guru mount विक्सित ही ज्यादा नहीं है तो work है ही क्या work कुछ ही नहीं तो कहां व्यक्तित्व है उसको लगाएगा इसलिए इन mounts का develop होना ज्यादा जरूरी है हाला कि मैं इनके remedies दूंगा कुछ सुधार आपको अपने internally करने रहेंगे तो कुछ आपको as a remedy जो है इन ग्रहों को खुश करना रहेगा और इन ग्रह से संबंदित लोगों को भी जैसे गुरू इंडिकेट करता है गुरू जैन माता पिता उनसे बड़ा गुरू को तो कोई है नहीं सूर पिता है और पिता सम बात करें यहां पर आपके बिजनस के भी बारे में तो यहां बुद का अच्छे तरह डेवलप ठीक है और यहां बुद पर कोई भी आपके कमी नहीं है और एक से देख रेखा भी है जो अच्छी बोल चलगी कला को व्यक्त करता है मेठी बोली रहेगी आपकी और यहां से जो हार्ट लाइन के उपर से यानि ये जो लाइन गई हुई है यहां पर में अच्छा लाइन देने वाली रहती है और वहीं यहां पर मर्कुरी लाइन भी डáng भी डेवलपक्ट होकर के चल रही है तो व्यक्त से लाब क्या अफार आफा हाला कि आपके बहुत अच्छे हैं तो उसमें कोई भी ऐसी कमी नहीं है और अब आते हैं यहाँ पर overall आपके palm के analysis के उपर तो finger की length पाप के comparison में देख पाएंगे short है जो quickly action लेना या quickly किसी भी बात पर response या जो भी thinking है उसको implement quickly करना इसको indicate करता है to the point बात करना to the point सुनना आप ज़्यादा पसंद करेंगे और आपके अंदर energy overall बहुत अची रहने वाले तो वो जो patience ले वाले वो थोड़ा कम भी आपको देखने को मिलेगा little finger की length कुल मिलाकर के normal है third finger के first port तक पहुँच रही है तो communication इसके लिए इसकारण अच्छा रहने वाला रहेगा अपनी बात को बड़ी स्पस्टितव असनी से दूसरों के सामने रख पाएंगे कोई भी से हिचकीचाहट घबराहट या मन में बात को दबाने ऐसी कोई गतिवीदी नहीं है और यहाँ जो आपका little finger इसका पूरा कपूरो जगाओ सूर के तरफ भी है तो इसका current family को लेकर के आपके sacrifices भी ज़्यादा रहने वाले रहेंगे कभी भी आप family में किसी भी बात को लेकर के माना नहीं करेंगे और third finger के लिए तच्छी है जो कि risk taking nature को indicate करता है तो हिम्मती सोह इस current से रहेगा life में risk के लेने से कभी ब्याब पीछे नहीं हटेंगे और कुछ ना कुछ creativity artistic quality भी रहेगी जिसको निखारते हैं तो name film के chances उस car के द्वारा society में अच्छा हो जाने वाला रहेगा finger के बीच में जो ये gaps maintain हो रहे हैं ये अधिक खर्चिले पन को वेक्त करता है खर्चों पर बिल्कुल नियंतरण आपका जदा नहीं रहने वाला है और साधी साथ independent nature भी रहेगा तो किसी के under में जदा comfortably work नहीं कर पाएंगे खुले सोच विजार वाले वेक्तित वे यहां आपका देखने को मिल रहा है finger के उपर सीधी खड़ी रेखा भी मोजूद है जो आपके friendly nature मिलनसाव सभाव को वेक्त करती है तो उस करण से हर परिस्थिती माहूर में ढहल जाने के आप शक्षम रहने वाले रहेंगे और हर प्रकार के रिष्टों को अच्छे से maintain भी आप कर पाएंगे heartline के end में गोपुच के आकरती है कुछ रहा है नीचे भी आ रही है तो माता पिता के अच्छे सेवक भी रहेंगे वहीं flatty romantic plus good sense of humor भी रहने वाला है इसके लावा यहां पर देखें आप तो यहां heartline आपकी सीधे गुरू से connected है और कुछ जो हलके लिए शागा है वो नीचे के रिवारी है जो emotional setback को indicate करता है यानि जिस जिस से expectation रखेंगे तो थोड़ा धोखा मिलने के chances या दिल तूटेने के chances ज़ादा रहेंगे लेकिन आप बहुत अच्छे से बहुत जल्दी recover कर जाएंगे क्योंकि ये अगर सीधे ऊपर के रोठी जाता तो इस current से फिल जो बाते हैं बहुत ज़्यादा गेहरी आपको लग सकते थी लेकिन आप जो mentality आपकी strong है तो यही आपको control करके रखती है और जितने भी emotions या feelings से यह इसको आप balance अच्छे से कर पाने में शक्षम भी रहेंगे शनी वले की यहां आकरती भी बनी है जो हर कार्यों में बाधा देरी को indicate करता है बहुत मरतबा ऐसा होता है आपके साथ की कोई काम बनते बनते रुक जाता है या एकदम final stage पे आकर के postpone भी हो जाता है तो सेटन के remedies करने ताकि भाग गे खुले आपके और यहां सेटन लाइन अविलेबल है तो धन की स्थीति कुल मिलाकर के जीवन में समान ने अच्छी बनी रहेगी धन में कोई भी खराबी नहीं है बस शनी के remedies करने के बाद आपका earning का जो chances है वो और ज्यादा bright हो जाएगा साधिसात responsibilities बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी जो satisfaction level life में है वो और ज्या बलते हुए आपके चंदर के छेदर पर जुक रहा है तो बर्थ प्लेश से दूर आपके settlement होने या बर्थ प्लेश से दूर जाकर कारी करने की योग पूरे के पूरे है क्योंकि यहाँ पर आपका जो fate line है वो moon से ही start हो रहा है flexible जादा है यह line और approximately यहाँ 36 के age के बद से यह strong जादा हुई है उसके पहले flexibility के करन उस प्रकार का यह fate line response नहीं कर पा रहा है तो हम 36 के age तक बीट नहीं कर सकते हैं इसलिए आपको remedies अभी ही प्रारम करना रहेगा इसके बद यहाँ पर देखें तो एक शाखा अंदर के और यानि शुकर पर जुग गई है एक बाहर गई है तो इस करन से balance अपने life में अच्छा आप कर पाएंगे family और professional life को ले करके family को भी एक समाना आप importance देने वाले रहेंगे और वहीं यहाँ पर दो राहु रेखा है एक यह और एक दूसरी बहुत इसके अलबा यहाँ बात किया जाए आपके मंगल के छेतर की तो मंगल से भी रेखा है निकल के mind line से जूड़ी है जो जल्द बाजी हर बड़ी और बहुत ज्यादे decisions या उनके इंदर बहुत जल्दी changes को accept कर लेना इसके इंडिकेशन देता है बाहरी मंगल अच्छा डेवल अच्छा है तो हर प्रकार की luxuries वह सुख सुविधा का आनंद आप अपने जीवन में भरपूर उठा पाएंगे और अच्छा रहन सहन खान पन घुमना फिरना एक से जादा गाड़ी घरबार बंगला वो सारे योग यहाँ पर हैं लेकिन यहां की आड़ी रेखा अनावश उनिटिस को इंडिकेट करती है जो लाइफ में आपके बहुत अच्छे तरीके से आने वाला रहेगा और शुकर से ही mercury लाइन भी निकली है तो मादा पिता यह परिवार के सुखों में बढ़ोतरी भी होती है और वहीं उनसे benefit मिलने का योग भी बनता जैसे कोई property आपके हा देखाएं जादा है तो मन थोड़ा ज्यादा विचलित होना या मन भटकने के योगों को यह बताता है बाकि चंदर का चेत्र अपने आप में ठीक है तो इसका सागारात्मक सूच और रवय यहां आपका रहने वाला रहेगा फेट लाइन है लेकिन ज्यादा प्रोग्रेसि हो रही है तो इन फ्यूचर यह जैसे स्ट्रोंग होता है तो उसके बाद से जीवन में धन अच्छा आएगा भी रूकेगा भी और बचेगा भी और आपका पेसा जो है इन्वेस्टमेंट परपस में भी अच्छा जाएगा क्योंकि आपके हार्ट लाइन और माइंड लाइ टाइम में मिलेगा दूसरा गुड लीडर्शिप कॉलिटीज लोगों का अच्छा नित्रे तो कर सकते हैं लोगों को समझने की काबिलेत आपके अंदर अच्छी रहेगी थर्ड अचानक से जीवन में भागय उनती होता है क्योंकि उपरवाली की क्रपा बनी रहती है तो उ बेगेस बेनिफिट यहां यह होता है कि यह मंगल का एरिया है और मंगल का रख होता है भूमी का तो इसलिए आपके पस प्रोपर्टी में इन्वेस्ट एवं प्रोपर्टी से लाब उठाने के चांसे बहुत जादा ब्राइट है क्योंकि आपका भाग उसमें सहीयोग अच सारी चीजें डेवलप्ट होगी तो उस करण से लाब के आसार फिर और ज्यादा आपके अच्छे हो जाएंगे जहां तक रही मेरेड लाइफ की बाद तो देखे गुरू पर आपके यहां जो आड़ी यह रेखा है कुछ चल रही है धारमिक रहने की गतिवीदियो को वेक् किती है और जहां तक बात करें आपके यूनियन लाइन की तो यूनियन लाइन थोड़ा सा जैसे नीची को जुका है तो जो आपको पार्टनर रहेगा वो थोड़ा डॉमिनेटिंग नेचर करेंगा और उनका डॉमिनेटिंग नेचर होना भी लाजमे क्योंकि उनका केर नेवाला है तो इसलिए मेरे लाइफ अच्छा है उसमें कोई भी ट्रबल या प्रोब्लम नहीं है डायरेक्ट आते हैं यहां पर आपके लेफ्ट पाम पर तो यहां देखेंगे क्लियर कट एक सीमिन लाइन आपको देखने को मिलेगा सीमिन लाइन किसी भी काम को लेकर के बहुत अच्छा करवाता है साधी साथ एनलेटिकल परसनेल्टी में डेवलप्मेंट भी होने लगता है यानि फिंगर में जो थोड़े दोश्ट है वो फिर खतम हो जाते हैं और एक माइंड लैन सेपरेटली यहां पर चल रहा है तो यह आपको डीप ठींकर बनाएगा डी है ही नहीं इतना चिंता आपको करना ही नहीं चाहिए और यहां जो कार्जिन एंजल लाइन भी है वो भी अप्रोक्सिमेटली ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन से स्टार्ट हो तो मेरेज के चांसस भी इसी के टाइम के लंब समय में बहुत जादा ब्राइट है तो यह थी जरूर पूछें तब तक आपको बहुत बहुत धन्यवाद